गुड मोर्नेंग विद्यार्थे मित्रो आजे आपड़े अभ्यास करवा जही रहाए छिये M-phase कोष्च चक्र अने कोष्च विवाजना चैप्टर नो एक मुख्य आवश्यक तबक्को M-phase लाश्ट टाइम आपड़े कोष्च चक्रमा आंत्रा अभ्यास करेंग अभ्यास करेंग तो आपड़े आजी अभ्यास करवा जही रहाए छिये M-दबक्को M-phase M-phase नो आपड़े अभ्यास करवाना चीए तो आपड़े जानिये चीए के M-phase ने विजा काया नाम्थी उडख्वामा आवे छे तो विबाजनना तबक्का तरीके के बड़ल उडख्वामा आवे छे कारण के जे I-phase हतो आंत्रावस्ता आती कोष्च चक्रमा बे वास्ता आती आंच्तलावस्ताओ अने M-phase एमाा आंत्रावस्तामा सु धायु तो आंत्रावस्तामा जैनेनिक द्रव्य औने कोशी ये द्रव्य बीवडाया. परन्तु एमा कोई प्रकार ना विबाजन थायो ना तू हावे आपड़े जोई ए कि M फेजमा सू थाई छे तो M फेजमा विबाजन थाई छे हावे विबाजन बे प्रकारे थाई छे तो विबाजन बे प्रकारे थाई छे एक छे सम्विवाजन औने वीजू छे अरधीकरान हावे आब बन्ने वच्चे डिफरंस उचे ये अपने अभ्यास करीए तो सम्विवाजन एटले एक कोश्मा थी विवाजन थैने ब्यकोश्णु निर्मान थाऊ एक कोष मा थी वीबाजन थाईने बे कोष नो निर्मान थाऊ परन्तु जे सम वीबाजन सर्खू वैच ने थाऊ तो आ कोष ना कोष के अंदर नी अंदर जो एड़े 2N होई तो आ कोषो पन के वा निर्मान पामेचे 2N अद निर्मान पामेचे एटले के 47 रंग सुत्रों दरावतों मात्रू कोष हो है तो एमा थी जे बे बाळ कोषो निर्मान पामेचे एमा पन 46-46 रंग सुत्रों ने सर्खळी वैच नी थाई छे जैने सम वीबाजन कैवामा आवेचे चारे अर्धीकरण मा चे अर्धीकरण मा एकज अर्धीकरण मा बे वार वीबाजन थाई छे प्रथम वीबाजन ए सम वीबाजनने समान होए छे एमा केटला कोषो निर्मान पामेचे तो बे कोषो निर्मान पामेचे आचे अर्धीकरण 1, एमा जो सेल 2N होए, अने 46 रंगसुतरो दरावतो होए, मानव कोशनी बाद करिया आपणी, तो आमा रंगसुतरो 46-46 रंगसुतरो दरावतो, प्रथम डिविजन ने आंते 46-47 रंगसुतरो आता सेल निर्मान पामे छे, परंतु जरे आजे बे निर्मान पामेला सेल अता, एमनु फरीती डिविजन थसे, तो एमा जे 2 सेल निर्मान पामे छे, अब बनने सेल मा, रंगसुतरो ने संख्या अर्धी धाई जायई छे, एटले के 23-23 रंगसुतरों दरावता, कोशो निर्मान पामे छे, तो जे मातरू कोशतो, पितरू कोशतो, तो 46 प्रक्रियाओ थाए छे तो आजोई आपने संभी बाजन अने अर्धी करन मा एमा बे प्रक्रियाओ थाए छे एमा बे प्रक्रियाओ कई थाए छे तो संभी बाजन अर्धी करन मा बंडे मा बे प्रक्रियाओ थाए छे तो प्रथम आपड़े संभी बाजन अभ्यास करवाना छे तो संभी बाजन मा थती गटनाओनों आपड़े अभ्यास करिये तो संभी बाजन मा बे प्रक्रियाओ थाए छे प्रथम छे कोश कैंद्र विब प्रथम कोश्केंद्र विबाजन थाई छे अने पछी कोश्रस विबाजन थाई छे हवे आ कोश्केंद्र विबाजन ने पौन सरणता खातर बद्धीच एमा प्रक्रियाओ क्रमीक थाई छे परंतु समझवामा सरणतारे एना माटे तेमने कोश्केंद्र विबाजन ने टोट प्रथम तबक्को पूरुवावस्ता, बीजो तबक्को बाजनावस्ता, जैने मध्यावस्ता पन कैवाम आवेचे, त्रीजो तबक्को छे बाजनोत्तरावस्ता, अने अंतिम तबक्को कयो छे तो अंतिय अवस्ता, बाजना अंतिम अवस्ता पन तेने कैवामा आवेचे, आम कोश्त केंदर विबाजनने क्रमिक चार तबक्कावमा वाईच्वामा आवेचे, आपने कोश्त चक्रनो अभ्यास करयो छे मित्रो, तो कोश्त चक्रमा केटलो तबक्का कहया आता तो बीजा बदा तबक्का आता ते आंत्रा वस्ताना तबक्का आता तो एक जीवन फेज अतो जीवन SG2 आने आजी तबक्को छे के जनो तरहल आपड़े अभ्यास करी रहाए छीए ते तबक्को कहयो छे तो M फेज छे M फेज छे अटलो M फेज कोस्ट के अंदर विबाजन आने आटलो कोस्ट रस विबाजन M M फेज ए अटला समय नो गाळो छे बाके ना बद्दाज फेज ए आई फेज ता जी आपने लास्ट वीडियो मा लास्ट लेक्चर मा अभ्यास करे होतो तो आजे मित्रों आपड़े सु अभ्यास करवाना छे आजे आपड़े M तबक्का मा जे बे प्रकानों विबाजन थाई चे सम्बीबाजन आने अर्दीकरान हावे सम्बीबाजन आपड़े जानिये छी है कि कया कोसोनो थाई छे तो सम्बीबाजन ते दैहीक कोसोनो थाई छे जारे अर्धीकराण ए प्रज्णन कोसोनु थतू अदू सम्बिवाजन मा कोश केओ हो जोई ए सम्बिवाजन मा केटलीक वार सेल एक कीए पन होई छे आने केटलीक वार द्विकीए पन होई छे एकी यानि द्विकिये बन्ने कोसोनों सम्विवाजन थाई सके छे चारे अर्दीकरण फक्त द्विकिये कोसोनों थाई छे मित्रों तो हवे, आपने अभ्यास करवा जही रहे हैं छिए, एन फेज मां, सव प्रथम, सम वि बाजन मां, कोष केंद्र विबाजन नों अभ्यास करवाना छिए, जना क्रमिक जे, चार आत तबक्काओं छे, ये तबक्काओं लो, स्टेफ प्रिक्रील क्रियाओं नों क्रमिक परन्तु आने अभ्याशनी सरण ताखा थर तेमने चार तबक काओमा मैं चवामा आवे छे के जैमा बद्धाज प्रकाने अलग-अलग प्रकरियाओ थाई छे तो हवे आपड़े मित्रो श्टार्ट करिये सम्विभाजन नो प्रतं तबकको पुर्वावस्ता तो सम्विभाजन एनो प्रतं तबकको आपड़े जोईए पुर्वावस्ता ओके तो पुरुवा वस्ताना आपने बेह स्टेज जोवाना छिए मित्रों पुरुवा वस्ताना आपने बेह स्टेज जोवाना छिए एक पुरुवा वस्तानी सरु आतनो स्टेज अने पछी अंतनो स्टेज पुरुवा वस्तानी सरु आतनो स्टेज पछिया अपड़े अन्तिनों स्टेज जोवाना छे तो मित्रों जे आई अवस्ता मां आई फेज मां हवे सम्विबाजन एक कई गटना छे संवीबाजन ए गटना छे, जे आंतरावस्तानों अंतीम तबग को G2 फेज अने जे आंतरावस्तानों सरुवाघनों तबग को G1 फेज जे एना मद्यनों तबग को छे हवे जे आस समभी बाजन छे एस समभी बाजन ने गटना नी सरू आद पुरुवा वस्ताती थाए छे के जे कोश केंदर विबाजन नो एक उप्त बगो छे अवे पुर्वा वस्ताने सरू आतनो जे सेल होए इस सरू आतनो सेल क्यां थी आवे होए तो आंतरा वस्ता माथी आवेला होए तो आंतरा वस्ता माथी आवेला सेल ने हुँ आकरोती दोरू तो एमा आपड़े दर्शावियो कोश केंदर पटल एमा आपड़े आ दर्शावि इलिरीका आवेली होई छे कोशकेंद्र पतलनी अंदर और रंगसुत्र आपड़ जानियाईँ छिए कियास्वरूपय आवेल होई छे रंगसुत्र काईस्वरूपय आवेल होई छे रंग सुत्रकय स्वरूपय आवेलु है छे, रंग सुत्रिय द्रव्य स्वरूपय आवेलु है छे, बिजी अंगीकाव मा गोल्गी प्रसादन, अंतर कोसरस जाण एबधी प्रेजन्ट होय छे, ज्यारे सेल आइ फेज मा थी, ए संविबाजनने प्रथम अवस्ता, पुरुव पुरुवावस्तानी सरुवात्मा प्रविशे छे त्यारे हवे अपने जोईए कि पुरुवावस्तामा कई प्रक्रियाओ थाए छे तो पुरुवावस्तामा त्रण स्टेप मा प्रक्रियाओ थाए छे प्रथम प्रक्रिया कई थाए छे तो रंग सुत्र द्रव्यानू गनी प्रथम स्टेप मा रंग सुत्रे द्रव्यानू घनीकरन थाई छे, बिजा स्टेप मा थाई छे, सम्विबाजनिया प्रसाधनू निर्मान थाई छे, आभी जानम्बनो स्टेप ने छे, अन्तिम स्टेप मा सु थाई छे, तो कोष्टकेंद्र पटल पटल कोष केंद्री का, अन्तह कोष्टरस चाड़, घोलगी प्रसाधन, आब अधी आज अंगी काओ छे, तेमनू सु थाऊ, अद्रश्य थाऊ, तेमनू सु थाई छे, अद्रश्य थाऊ, अद्रश्य थाऊ थाई छे, मित्रो, तो आजे में सेल दर्सावियो छे, ते एम ती रचना दर्सावी छे, तो कोष्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस्ट्रस सब्सेत्री का कौष केंदीना अपने दर्शाविमार सब्सेतो अगतो हैं या सफेळ पूरवावस्ताने अंत सफेवार द्रमत नीपत कमानém करण थाय चे हावे रंग सुतरिया ध्रव्यस मरुपी आता एक कण्डेन्स द्रव्य as अदा जुट कर थां अनुँ गनी करण थाऊ एपले के एमन्ग मैं रंग सुतरो में फेर वाऊं एनुगßen!!!! थाओ एटले शू रंग सुत्रों मा फेरवाओ कि जे एक सेंट्रों मेर औने बे एककल सुत्रों दरावदा होए एटले कि एक सेंट्रों मेर दरावे एक सेंट्रों मेर दरावे आपड़े आहू दर्शाओ नॉर्मली फक्त समझवा माटे तो एनू गने करां थाए एक सेंट् परते बन्ने तरफ ना बे एकल सुत्रो धरावदू आउ रंग सुत्रो मा रुपांतरन थाई छे आवा रंग सुत्रो मा रुपांतरन थावानी प्रक्रिया थाई छे एकले ज रंग सुत्र द्रव्यनु गनी करन आ पर्थम स्टेप छे एना पची सुत आई छे तो सम चना मारे दर्शामनी रही गई छे, यहुँँ दर्शाई दवू, आपड़े जानिये छीए कि सम्वी बाजन ना जे आंत्रावस्ता आती, यहमा जे S तबक्को होतो, S तबक्कामा जे जनिनीक द्रवी अतो बेवडा अवी होतो, DNA तो डबल थाई होतो, परन्तु यहनी साथे साथे, प्राणिकोसो मा तारा केंद्र पन बेवडा आया आता, कोण बेवडा आयो अतो, तारा केंद्रो पन बेवडा आया आता, तो आ तारा केंद्रो में दर्शावे आछे, आ बन्ने तारा केंद्रो दर्शावेला छे, आ तारा केंद्रो नू जे पुरुवावस्तानी स धेंद्रों परस्पर विरुद्दिशामा गती करे छैं concrete गतीक है ज़ितर है चि एनले परकोस है ने पुत्वता में चोनलत धरकाल dollar av. ते जे खस्वानी प्रक्रियानी श्टार्ट करे छे आने यहमाती दीदरूवियत राकोनों निर्मान करे छे ते प्रक्रिया ने जे सेल जे रचना बने छे खस्वानी सरूवात करे छे खस्ता जाये चे बने दरब ते संबी बाजनिय प्रसादन नों निर्मान थायो ते उँ क साधन आ बदी अंगी काओनों अद्रश्य थमानी सरूवाद थाई जाई छे तो आवे आपड़े ए आक्रोतियों दोरू एटले के अंत भाग दोरू कोनो पुर्वावस्थानों अंतिम श्टेट दोरू तो जे कोश केंद्र पटल अतू ए आपड़े तुटक तुटक दोरू कारण के सू कारण के ते अध्रश्य थवानी सरूवाद थाई जाई छे जे रंगशुत्री काओ अती रंगशुत्र द्रव्य स्वरूपे अतू जनिनिक द्रव्य ए रंगशुत्री ये द्रव्य रंगशुत्रों मा घनीकरन थवानी प्रक्रियाश्टार थाई जाई छे आ आपड़ा आखा जे संवी बाजननों स्टेप छे, ये संवी बाजन मा आपड़े जे आहुं रंगसुत्रो जे लईने समझावानों छो, एमा मेतरो बे रंगसुत्रो लईने तमने समझावीज, के बई आ रंगसुत्रे द्रव्यानों गनीकरन ठायू, और बे रंगसुत्रो पाम्या तो अवे तमे आ अंतिम श्टेट छे कोनो सम्विबाजन ने फुरुवावस्तानों अंत श्टेट छे एमा तमे त्रों गटनाओ जोई सको छो के रंगसुत्री ये द्रव्यनुसु थायू गनेकरान थायू बिजो श्टे सम्विबाजन ये प्रसादननों निर्मान थाओ तो थे तारा केंद्रों ये परस्पर विरुद्रुवावतरव खसी जाय छे परस्पर सामसामिन द्रुवावतरव खसी जाय छे तो अब आ सेल मा आजे रचना बनी तेने सम्विबाजन ये प्रसादननों निर्मान थायू तेम कए वाई छे अन्त श्टेज मा चेंद्रीका जे सेंटर मा आती ते पन अध्रश्य थाई जाय छे बहानी तरब कोशकेंद्र पटलने बहानी तरब जे अन्त श्रस जाण आवे लूँवतू अने गोल्गी प्रसदन आवेला था ते पन अध्रश्य थाय छे एनसी आइटी बूग प्रमाणे उथी एटी सम्जावा जाई रायो छो, एनाज प्रमाणे आकरूती दोरी छे, एटले एमा आ गोल्गी प्रसादन अने अन्ता कोश्रस जानने आकरूती दोरेली नथी, एटले जमे आमा पन दोरी नथी, अन्तीम स्टेज मा पुरुवा वस् स्वीट, सम्वीबाजन नो प्रथम तबक को पुरुवा वस्ता, तो आमा तमने सरस समझान पड़ी गई से, एवी उआसा राखूं, हवे आपडे सम्वीबाजन ना बीजा अवस्ता तरब जई रहा छिए, जेनू नाम सू छे, तो बाजना वस्ता, तो वे बाजना वस्ता आपडे विशिश्ताओनों अभ्यास करी सू, और बाजना वस्ता ने आपडे स्टेजनों सम्पून अभ्यास करी सू, तो चलो, सेकन नाम मनू श्टेप आपडे जोई रहा छिए, जेनू नाम छे, बाजना वस्ता, जेने बे नाम थी उड़कवामा आवे छे, मद्या वस् जेने मद्या वस्ता पण कहिवामा आवे छे, तो आवे छे कोशकेंद्र पटल लुप्त थाई गयो, कही अवस्तामा पूर्वा वस्ताना अंतेम स्टेज मा, आपडे जानमनू स्टेप छे, आमा अपडे बे अश्टेज जोवाना छिए मेतरो, आमा कहा बे अश्टेज जो आत्मा अने अंतबाग, आम बेश्टेज जोवाना छिए, तो सरू आत्मा जे आपनने सेल प्राप्त थाई छे, सरू आत्मा आपनने जे कोश प्राप्त थाई छे, एमा हवे आ कोशकेंद्र पटल तो अद्रश्चे थाई गयो, तो आपडे हवे ए दोरिसू नई, तो रंग सुत्र जे हता, रंग सुत्र आपने बे रंग सुत्र ने लेने आखे थी एरी समझवाने छे, तो रंग सुत्र सुत्र हसे, रंग सुत्र ए समग्र कोश्मा फर्ता थाई जैसे, समग्र कोश्मा ते बहार्ना कोश्रस मा ते फर्ता थाई जाई छे, बाकीनो सू आवेल अने बे तारा केंद्रो परस्पर विरुद्रुओ तरफ गोठवाएला जोवा मड़े छे बाजनावस्तानी सरुवातना स्टेज माँ हवे बाजनावस्तामा सू प्रोसेस थाई छे तो बाजनावस्तामा जै तारा केंद्रो वता तारा केंद्र अने आ रंग सुत्र अवे भाजनावस्तामा काया स्टेप थाई छे जो ही आपने तो सव प्रधंसु थसे तारा केंद्र मा थी दीदुरुवी ये त्राकनो निर्मान धीदुरुवी ये त्राकनो निर्मान थाई छे के जे परस्पर भीरुद्धी सामा बनने गोठपाई गएला होई छे आ दीदुरुवियत राक्णू निर्मान थाया पची दीदुरुवियत राक्जियता सुक्ष्म नलीका हो अती ते रंगसुत्रना काइनेटो कोर साथे जोडान करे छे अब इजी विशेष्ता छे रंगसुत्रा केंद्रा माते इदुरुवियत राक्णू निर्मान थाया अने इदुरुवियत राक्णू निर्मान थाया ने रंगसुत्रा मा काइनेटो कोर स्नीच चाय करिये सवप्रथम तो जे रंगसुत्रा आता मिद्रो जे रंगसुत्रा हो हो जोड़ावववानु ज्धान पूरू पाडे छे रंगसुत्रत्रनु जोड़ाववानु ज्धान पूरू पाडे छे स्थान पूरुपाडे छे तो जिया तारा केंद्र ता ए तारा केंद्र मादी सुन निर्माण पामियू दीदरुवी एताक सुक्ष्मनली काओ निर्माण पामे आ सुक्ष्मनली काओ एक वनी साते जोडाई छे काइने टकोर साते जोडाई छे काइने टकोर एट लेगे सेंट प्रमेरो प्रावेली एक बिम्ब जेवी तकती के जे सुक्ष्मनलिकाओने जोडावा माटेनू स्थान पुरुपाडे छे तो आहती बाजनावस्तानी सरुआतनी प्रक्रिया रंगसुत्रमा काइनेटकोर साथे जोडाई छे कौन दीधुरुवियत्रा इतले के सुक्ष्मनल काओ के जे जे तारा केंद्रमां देनलिकिंद्रा इतले जोडाई थरा सुक्ष्मनलिकाओoland दこれで लीधुरुपाओ भलुपामा PPT वैस्ता हुके तो에 मैंने मोध्यावस्ता पट्टी का उपर गोठा हुआनों कारिय करे छे तो जे रंगशूत्रो अदा एह रंगशूत्रो क्या आव़ी गया तो रंगशूत्रो एह क्या आवी गया तो मद्या भागमा भी गया मद्या भागमा एटले के अ सेंटर भागमा गोठवाई जाई छे क्या गोठवाई जाई छे सेंटर भागमा गोठवाई जाई छे कौन गोठवे छे तो तारा केंदरो माथे निकड़ेला दीदरूवी ये तरा तेमने गोठवे छे तो आ सेंटर भागमा गोठवी काड़ा बागीना भागमा कोश रस्तो आवेलोज होई छे तो जे आ मद्या भागमा एटले के बाजन तल थायू आरी विबाजन पाम्मानों तल थायू तेनी साथे थे बाइंड करे छे तेनी साथे ते मद्या भागमा रं रंग्सुत्रोंने गोठेवी काडे छे औने आज अन्त बाग छे रंग्सुत्र मां काइन रेकोर साथे जोडाये छे अन्तिम श्टेज मां रंग्सुत्रोंने मद्या वस्तापटी का अथ्वा तो भाजन तल पर गोठवे छे इतले के मद्य भागमा लावी दे ज़े तो आश्टे जटो बाजनावस्ता हावे बाजनावस्ता नी मुख्य विश्यस्ता नी बात करी आपड़े के जे नेटमा पन क्वेश्चन पूछाई सके ते हो ज़े अपने अभ्यास कर Rapha था ०्धू यारे पन कोई साइटिस्ट अरब कोई स्टुड़न्ट ने माइक्रोस्कॉप मा अजे बदी समीबाजनी प्रकारी आँछे एमा जो कोष्ट नो अभ्यास करवो होए रंग सुत्रों ने गोठावनी नो अभ्यास करवो होए रंग सुत्रों नी रचना नो अभ्यास करवो होए त्यारे जे चार स्टेज छे संभिबाजनना पुर्वावस्ता बाजनावस्ता बाजनोत्तर अवस्ता अने अंत्यावस्ता आ चार स्टेज मा थी जे बाजनावस्ता छे ए बाजनावस्ता सिलेक्ट करवा मा आवे छे अभ्यास मा लेवा मा आवे छे साना माटे कि रंगसुत्र नू बंतारण क्यों छे ते जानवा माटे आ रंगसुत्रो आमा स्पष्ट जोवा माडे छे तो बाजनावस्ता इस्टडी फेस छे एलेकर रंगसुत्रो ना अभ्यास माटे कोष्ट ना अभ्यास माटे नो एक आवश्यक टबक को छे के जे मा कोष्ट नो तमे सरस्रीते अभ्यास करी सको छो आने आ रंग सुत्रों जे मध्या वस्ता पट्टी का उबर गोठपाएला जुवा आमडे तो एनो बटलब के तैना परती निर्धारित करवा मा आवे छे के जे सेल छे ते कया स्टेज मा छे बाजना वस्ता मा छे तो सव प्रथम आपड़े पूरवा वस्ता जोई हवे बीजा नंबर आपड़े बाजना वस्ता जोई हवे एनो त्रीजो प्रकार जोई है आपड़े बाजनो तरा वस्ता